हेलो एवरीवन, कैसे आप लोग? उम्मीद करता हूँ आप सभी बहुत अच्छे से होंगे। देखिए, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में अगर आपने इन्वेस्ट नहीं किया है तो आपको स्टॉक पे इन्वेस्ट करना चाहिए। और आप स्क्रीन पे देख पा रहे होंगे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के कितने सारे कंपनीज इंडियन स्टॉक मार्केट पे लिस्टेड है। आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे Tata Elxsi, Persistent System, Happiest Mind Technology, Kilton Technology, Tech Mahindra, Cyient, बहुत कंपनीज आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे, ठीक है। और इंडिया की ही नहीं, बहुत सारे बाहर की भी कंट्रीज़ आपको स्क्रीन पे नज़र आ रही हो। कुछ ऐसे भी कंपनीज है जो स्टॉक लिस्टेड नहीं है, बट मैं आपको आज वीडियो के माध्यम से एक सुपर स्टॉक बताने वाला हूँ जिस पे पैसे लगा के चैन की नींद सो सो के और आप पैसे बनाएंगे, और आप इतने पैसे बनाएंगे कि आपने जीवन में सोचा नहीं होगा, ठीक है। चलिए, मैं आज इस वीडियो पे दो स्टॉक बताऊंगा, एक बहुत ही फाइन स्टॉक <clears throat> और एक न्यू कंपनी है जिसको मैं बताऊंगा। दोनों में से किसी स्टॉक को अपनी एनालिसिस करने के बाद में आप स्टॉक्स पे बन सकते हैं। तो चलिए आज की वीडियो स्टार्ट करता हूँ। वीडियो अच्छा लगे तो end of the video last में लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इसी तरह के सारे वीडियोस मैं लाने वाला हूँ, चाहे वो आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का सेक्टर हो, हाइड्रोजन सेक्टर हो, ईवी सेक्टर हो, सोलर सेक्टर हो, ये चार सेक्टर इंडिया में बूम करने वाला। देखिए, इसके साथ में रिलेटेड जितने भी कंपनीज है सभी बूम करने वाले हैं। इसके साथ साथ आपका लॉजिस्टिक भी बहुत अच्छा बूम करेगा, पोर्ट वाली कंपनीज भी बूम करेंगी, क्योंकि जब मैन्युफैक्चरिंग हब बनेगा तो भैया आप समझ ही सकते हैं उसको ट्रांसपोर्ट करने के लिए ये सारे स्टॉक्स भी चलेंगे। तो इतनी गहरी डिटेल्स हिडन तरीके से आपके सामने रखूँगा आने वाले टाइम में, तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करके जाइएगा। चलिए आज की वीडियो में एक ऐसे स्टॉक के बारे में हम लोग जानते हैं जिस पे आप चैन की नींद सो सकते हैं, पैसे लगा सकते हैं। वो कंपनी है टाटा एलेक्सी लिमिटेड। भैया इस कंपनी को ख़रीद लीजिए और भूल जाइए अपने आने वाले फ्यूचर के लिए। ये कंपनी आपको बड़ा प्रॉफिट बना के दे सकता है। सात हज़ार का प्राइस ना देखिएगा, आप अपना इन्वेस्टमेंट अमाउंट देखिएगा और उस पर रिटर्न्स, उस पर बोनस, उस पर स्प्लिट, बहुत सारी चीज़ें आपको देखने को मिल सकती हैं। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूँ, स्प्लिट की गारंटी क्यों दे रहा हूँ? बिकॉज इसकी फेस वैल्यू देखिए, इसकी फेस वैल्यू अभी भी टेन रुपीज़ पे है, ठीक है। टेन रुपीज़ का फेस वैल्यू वाला ये स्टॉक स्प्लिट होता और बोनस तो भैया कंपनी देगी, आने वाले टाइम में देगी, जैसा TCS ने दिया है। ये कंपनी भी आपको आने वाले टाइम में टाटा एलेक्सी भी आपको बोनस देते दिखेगी, बट आप इस पे बने रहेंगे तब तो। देखिए कंपनी <clears throat> अभी रिसेंटली नाइन थाउजेंड का हाई बना के उसके बाद ये स्टॉक थोड़ा सा करेक्शन मोड पे आया था। ये ख़रीदारी करने का जोन है, इसीलिए मैं आपके सामने रख रहा हूँ। अभी भी ये स्टॉक अगर पी देखिएगा तो आपको महंगा लगेगा, बट आपको इस पर नहीं जाना, आपको जाना है return on capital employed, return on equity, Tata का ब्रांड।
भैया खरीद लीजिए, आपको लास्टली इस स्टॉक को ख़रीदना ही होगा। आज खरीदिए, कल खरीदिए, परसों खरीदिए, आपको ख़रीदना होगा। अगर आपने नहीं ख़रीदा तो आप पछताएंगे। और अभी ये कंपनी आपको एक अच्छे करेक्शन पे मिल रहा है, 200 डे के नीचे मिल रहा है, इसे खरीदने का अपॉर्चुनिटी सोचिए। नीचे गिरे और अपॉर्चुनिटीज़ ढूंढिए खरीदने का, और चुपचाप से भूलिए, बिकॉज टेक्नोलॉजी कभी ख़त्म नहीं होने वाली है। और जिस सेगमेंट पे काम करे आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, मैं इसकी और डिटेल्स वीडियो बना के लाऊंगा। अभी मैं आपको यहाँ पे फंडामेंटल दिखाता हूँ, बट इसका बिजनेस मॉडल जब आपके सामने रखूँगा ना कि कौन से सेक्टर पे एआई चल रही है इनकी, वो आपको हिला के रख देगा। तो वीडियो को देखने के बाद में चैनल को तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। इस सेक्टर पे ओरेकल फाइनेंस की पीई सबसे कम है, बट ये स्टॉक ऑलरेडी चल चुका। 5000 से 8000 की जर्नी इसने लगभग एक महीने में तय कर दी। मैंने ओरेकल फाइनेंस का वीडियो बनाया था और इसी के बेसिस पे बनाया था कि इस सेक्टर पे सबसे कम जो अभी पीई पे ट्रेड कर रहा वो ओरेकल फाइनेंस है। जाके वीडियोस ज़रूर देखिएगा। क्वार्टरली सेल्स देखिए, प्रॉफिट देखिए, सब कुछ पॉजिटिव दिखेगा भैया। <clears throat> सेल्स ग्रोथ टेन साल का, टेन ईयर्स का अट्ठारह परसेंट, प्रॉफिट ग्रोथ चालीस परसेंट। भैया मैं तो कहता हूँ कि अगर आपने ख़रीदा नहीं तो आपको कल नहीं तो परसों ख़रीदना होगा। ये ज़्यादा अच्छा है कि अभी आप ख़रीदिए, नीचे गिरे और ख़रीदिए मेरे हिसाब से, ठीक है। लेकिन आपको मैं एक चीज़ और कहना चाहूँगा कि आप ये सोच के ना खरीदिएगा कि हमने कहा, आप ये सोच के खरीदिए कि आपने एक अच्छा चीज़ खरीद खरीदा और जो कि आपको फ्यूचर पे एक अच्छा पैसा बना के दे सकता। मेरा डायरेक्ट रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं है इस स्टॉक पे पैसे लगाने की, किसी भी स्टॉक पे, स्टॉक मार्केट की, चाहे वो चाहे वो रिलायंस इंडस्ट्री हो, H D F C bank हो, बजाज फाइनेंस हो, एच डी एफ सी हो, कोई भी स्टॉक हो, <clears throat> मैं डायरेक्ट रिकमेंडेशन बिल्कुल नहीं करता हूँ। फिर भी ये टाटा का ब्रांड, टेक्नोलॉजी कंपनी, आने वाला टाइम का सेक्टर, फिर भी मैं कह रहा हूँ कि आप एनालिसिस करने के बाद पैसे लगाएंगे। ये तो था पहला स्टॉक। चलिए दूसरा स्टॉक मैं आपके सामने टाइप करता हूँ जो कि मेरा फेवरेट है। पता नहीं आगे चल के ये पैसे बना के देगा या नहीं देगा, बट फंडामेंटली इतना स्ट्रॉन्ग कंपनी पैसे नहीं बना के देगा तो स्टॉक मार्केट कोई पैसे बना के देने वाला जगह नहीं है, मुझे ऐसा लगता है। बारह हज़ार करोड़ की मार्केट कैप वाली company, return on capital employed, return on equity तीस के आसपास में, बुक वैल्यू नाइन्टी रुपीज़ के आसपास में, स्टॉक का जो पी है बावन पे ट्रेड कर रहा है, इंडस्ट्री का छत्तीस पे ट्रेड कर रहा। भैया प्रमोटर्स की होल्डिंग है पचास परसेंट, स्टॉक मिल रहा है नीचे। मैं इसको क्यों खरीदने के लिए कह रहा हूँ, इस चीज़ को आप समझिएगा। इस कंपनी की सेल्स देखिए 2020 से, सिंस फ्रॉम द 2020 दिसंबर 2023 के दिसंबर, लगभग तीन सालों में इनकी सेल्स 200 करोड़ से 400 करोड़ हो चुकी है, लगभग तीन ही साल में डबल हो चुका है सेल्स। प्रॉफिट देखिए 40 करोड़ की प्रॉफिट 80 करोड़ पे कन्वर्ट हो चुकी है। प्रॉफिट मार्जिन देखिए कंटिन्यूसली यहाँ पे बढ़ रहा था, बट पिछले दो क्वार्टर से थोड़ा सा आपको कम दिख रहा प्रॉफिट मार्जिन। तो ये थोड़ा सा थोड़ा सा नेगेटिव है, इसीलिए मैं सारी चीज़ें बताता हूँ ताकि आप एक बेहतर डिसीजन ले पाएंगे। अगर मैं कंपनी का सेल्स बताऊँ तो 2012 से लेकर 2023 तक में आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे कि 8 करोड़ की सेल्स करने वाली कंपनी आज 1400 करोड़ की सेल्स कर रही है और <clears throat> सॉरी 29 करोड़ की लॉस करने वाली कंपनी आज 400 करोड़ की प्रॉफिट कमा रही है। सेल्स ग्रोथ 35 परसेंट का है और प्रॉफिट ग्रोथ जो है 21 परसेंट का। रिटर्न्स ऑन इक्विटी बहुत तगड़ा। कंपनी के डेट में बहुत ज़्यादा नहीं है because company का डेट जितना है उससे ज़्यादा इनके पास में रिजर्व्स है। कंपनी का जो रिजर्व्स है वो 1350 करोड़ के आसपास में नज़र आ रहा है, जो पैसे रखे हुए हैं। और कंपनी का बोरोइंग 500 करोड़ और कभी भी ये चुकता कर सकता है, तो ये एक बहुत अच्छा मतलब पहल है। अभी मैं प्रमोटर्स की होल्डिंग की बात करूंगा, ये मुझे बहुत अच्छा लग रहा। क्या लग रहा कि प्रमोटर्स की होल्डिंग 50 परसेंट के आसपास में है, एफ I S की होल्डिंग पाँच परसेंट है, डी I S की होल्डिंग दो परसेंट है और ये पब्लिक होल्डिंग चालीस परसेंट है। तो यहाँ पे इस स्टॉक पे थोड़ी सी नेगेटिविटी आपको दर्शाती है कि प्रमोटर्स माल बेच रहे हैं, एफ I I's माल बेच रहे हैं, डी I I's माल बेच रहे हैं, सॉरी डी I हाँ डी I माल बेच रहे हैं, खरीद कौन रहा पब्लिक। तो ये थोड़ा सा पेनिक सिचुएशन होती है। किसी स्टॉक पे अगर F I Is D I Is माल खरीद रहा और प्रमोटर्स भी माल खरीद रहा तो वो कंपनी बहुत तगड़ा होता है। इसी के बेसिस पे मैंने इसे एक नंबर नहीं दिया, टाटा एलेक्सी को दिया। तो दोनों में से किसी स्टॉक को आप अपने एनालिसिस के दम पे रख सकते हैं। अगर आपके पास बहुत ज़्यादा पैसा तभी हैप्पीएस्ट माइंड के बारे में सोचिएगा, अदरवाइज़ अगर आपके पास कम पैसा है तो चुपचाप से टाटा एलेक्सी पे बैठिए, लंबे समय के लिए पैसा ज़बरदस्त बना के देने का सम जमता सम ये रखता है, कंपनी पोटेंशियल रखता है। उम्मीद करता हूँ आपको एक अच्छी वीडियो दे पाया हूँ। वीडियो अच्छा लगे लाइक के चैनल लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आने वाले टाइम में आपको बहुत सारी नॉलेजेबल वीडियोस मिलने वाले हैं हमारे चैनल के माध्यम से, तो इस चीज़ को ध्यान में रखते हुए ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो पर, तब तक के लिए बहुत बहुत धन्यवाद हमारे चैनल विजिट करने के लिए, हमारे वीडियोज़ देखने के लिए। Thank you.